तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करता हूं कि आप सब अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक action thriller movie road house के बारे में, जो कि amazonprime पर रिलीज हो गई है, जिसमें एक से बढ़कर एक स्टार कास्ट देखने को मिलेगी आपको। हालांकि यह मूवी आठ मार्च को रिलीज हुई थी, लेकिन यह अभी हिंदी में डब होकर amazonprime पर आ गई है, जिसको फाइनली मैंने देख भी लिया है। तो कैसी है ये मूवी, आइए थोड़ी बात करते हैं। क्या ये मूवी आपको एंटरटेन करती है और क्या इस मूवी के लिए अपना कीमती टाइम और डाटा देना वर्थी है भी या नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है अशोक खोखर और आप देख रहे हैं Khokhar review point. बात करें स्टोरी लाइन की, दोस्तों बिना स्पॉइलर के बस यही कहूंगा कि कहानी फोकस करती है road house नाम के एक बार के ऊपर, जहां पर कुछ गुंडों की वजह से बहुत ज़्यादा बवाल हो रहा है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब किसी एक खास कारण से अपना हीरो इस बार में एज ए बाउंसर के रूप में नौकरी करने लगता है और फिर वह उन गुंडों को अच्छा खासा सबक सिखाता है, जिसका एक पास्ट भी है। लेकिन क्या इसके लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी, जिसकी लेंथ वेरी करती है एक घंटा चौवन मिनट के आसपास। इन the mean time अगर इस मूवी का रिव्यू मुझे एक लाइन में करना हो तो बस मैं यही कहूँगा कि यह एक डिसेंट सी मूवी है जिसको एक बार देखा जा सकता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो दोस्तों इस मूवी का जो मेन एक्टर्स है ना, जैक जे, वो पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगता है भाई, और उन्होंने काम भी अच्छा ही किया है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, एक्शन सीक्वेंस और फेस एक्सप्रेशन बहुत ज़्यादा अच्छे थे, जो सिचुएशन से मैच भी कर रहे थे। उनके एक्शन सीक्वेंस में बिल्कुल रियलिस्टिक वाली फील आ रही थी भाई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि वो एक्टिंग कर रहे हैं। Best performance. और दोस्तों इस मूवी में जितनी भी सपोर्टिंग कास्ट है ना भाई, सबका काम ओके ओके लगा मुझे, स्पेशली इसके विलन का, क्योंकि यार इसके विलन को कुछ ज़्यादा ही पागल और सिरफिरा दिखाने के लिए उसकी परफॉर्मेंस में कहीं ना कहीं ओवर एक्टिंग फील हो रही थी। मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि जो डर एक विलन को देखकर लगना चाहिए था वो यहाँ पर बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा था भाई। यानी कि परफॉर्मेंस वाइज यह मूवी ओके ओके है, जो आपको डिसअपॉइंट भी कर सकती है भाई। बात करें पॉजिटिव की, देखो भाई यह मूवी टेक्निकली वेल मेड है। मूवी की सिनेमाटोग्राफी बहुत ज़्यादा अच्छी है, जिस तरीके के फ्रेम और कैमरा वर्क हमें इसमें देखने को मिला है ना, वो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। और मूवी के एक्शन सीक्वेंस को भी बहुत ही अच्छे तरीके से शूट किया गया है। मतलब कि मूवी के एक्शन में जिस तरीके का कैमरा मूवमेंट दिखाया गया है ना भाई, वो कमाल का था। मूवी की प्रोडक्शन वैल्यू भी ओ टी टी के हिसाब से अच्छी थी और भाई मूवी का बी जी एम भी डिसेंट है। बात करें नेगेटिव की, देखो भाई मूवी का screen play slightly slow feel होगा आपको, स्पेशली इसके फर्स्ट पार्ट में, जो आपको ज़बरदस्त बोर करेगा और आपके पेशेंस का टेस्ट भी ले सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि आप मूवी को बीच में ही स्किप कर दो। और भाई मूवी की कहानी में भी इतना ज़्यादा दम नहीं लगा मुझे, मतलब उसके कैरेक्टर के साथ आप कनेक्ट ही नहीं हो पाओगे यार। और मूवी में जो ये road house नाम का बार दिखाया गया है ना, वो भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगा मुझे। और मूवी के सी जी आई और वी एफ एक्स भी ओके ओके थे। अब बात आती है कि मूवी को क्यों देखें। देखो भाई बस इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आपको एक्शन फिल्में पसंद है और आपके लिए कहानी इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप इस मूवी की तरफ जा सकते हो। रही बात पेरेंटल गाइडलाइन की, मूवी फैमिली फ्रेंडली नहीं है। मूवी में न्यूड सीन और वल्गर सीन देखने को मिलेंगे, तो आप इस मूवी को अकेले ही देखें तो अच्छा रहेगा। मेरी तरफ से इस मूवी को मिलेंगे three out of five star. बाकी इसकी कमजोर कहानी और स्लो स्क्रीन प्ले के लिए दो स्टार तो आराम से कटा जा सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा रिव्यू road house के ऊपर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें यार, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।